Hello friends, welcome to the Exam Hacker YouTube channel. दोस्तों, अभी हम लोग लैंड ट्रांसपोर्ट को डिस्कस कर रहे थे, उसमें से हम लोग रोड जो ट्रांसपोर्ट है उसको हम लोग डिस्कस कर चुके हैं पिछले वीडियो में। आज हम लोग लैंड रूट में जो ट्रांसपोर्ट होती है, दूसरी ट्रांसपोर्ट रेलवे ट्रांसपोर्ट, उसको आज हम लोग डिस्कस करेंगे। फिर हमारा बच जाएगा पाइपलाइन ट्रांसपोर्ट, उसको हम लोग नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। दोस्तों, ये सारे टॉपिक यूपीएससी सिलेबस में मेंशन है, इसलिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो चलो दोस्तों, आज हम लोग रेलवे ट्रांसपोर्ट के बारे में यहाँ पे डिस्कस करते हैं, स्पेसिफिकली इंडिया के पर्सपेक्टिव से। तो दोस्तों, रेलवे की बात करें तो इनके फीचर्स की बात करें तो यहाँ पे चीप ट्रांसपोर्टेशन है। वाटर ट्रांसपोर्टेशन के बाद यदि सस्ता ट्रांसपोर्टेशन यदि नंबर आता है तो हमारे रेलवेज़ का होता है। रेलवे सूटेबल हमारा होता है लार्ज यदि डिस्टेंस में ट्रैवल कर रहे हैं और बहुत ज़्यादा यदि ट्रांसपोर्टेशन करनी हो तो हमारी जो रेलवे होती है वो हमारी चीप सबसे सस्ती ट्रांसपोर्टेशन यहाँ पे सुविधा उपलब्ध कराती है। दोस्तों, रेलवे मल्टी फेरियस एक्टिविटीज़ यहाँ पे प्रोवाइड करती है, जैसे बिजनेस के लिए मान लो कोई कंपनीज है तो अपनी कंपनीज की गुड्स वगैरह यदि ट्रांसपोर्ट करनी है तो रेलवे यहाँ पे प्रोवाइड करती है। उसके अलावा पैसेंजर के लिए, इंडिविजुअल के लिए या शादी के लिए भी आप अटेंड करना चाहते हो तो एक पर्टिकुलर आप कोच को भी आप उसको आप बुक कर सकते हो। साइट सीन यदि हिल एरिया में साइट सीन प्रोवाइड करनी है टूरिज्म के लिए या पिलग्रिमेज के लिए स्पेशल, आप देखोगे कुंभ मेला में अलग ही स्पेशल ट्रेन चलाई जाती हैं, दिवाली दशहरा छठ पे अलग ट्रेन चलाई जाती है। तो इसके लिए स्पेशल यानी कि बहुत ज़्यादा मल्टीफेरियस एक्टिविटीज़ हमारा प्रोवाइड करता है रेलवेज। दोस्तों, रेलवेज लार्जर गुड के लिए बहुत ही सुटेबल है और लार्ज डिस्टेंस ट्रेवल के लिए, और हमारी रेलवेज ग्रेट इंटीग्रेटिंग फोर्स हमारी रही है। ठीक है, महात्मा गांधी ने एक बार बोला था कि रेलवेज के द्वारा रेलवेज ने हमारी कल्चर या इंडियन को इंटीग्रेट किया है और फ्रीडम फाइटर में इसको फाइटिंग करने में हेल्प कर रहा है। तो दोस्तों, रेलवेज जो है हमारे डिफरेंट जो कम्युनिटी हैं, डिफरेंट जो रीजन है उसको इंटीग्रेट करने का काम किया है और ये 150 सालों से हमारी रेलवे इंटीग्रेटिंग का काम कर रही है और जो इकोनॉमिक लाइफ ऑफ कंट्री है उसको बाइंड करती है। और हमारे डेवलपमेंट में चाहे इंडस्ट्रीज हो चाहे एग्रीकल्चर हो, दोनों की डेवलपमेंट में हमारी रेलवेज बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल हो रही है और हमारी एक तरह से बैकबोन है इंडस्ट्रीज की रेलवे। तो सारे कैरेक्टरिस्टिक है दोस्तों रेलवेज ट्रांसपोर्ट की।
अब तो कैरेक्टरिस्टिक हम लोग देख लिए, अब देख लेते हैं कि हमारे रेलवे का स्टेटस क्या है इंडिया में। तो दोस्तों रेलवे जैसे आप देखोगे कि 1991 की जो इंडस्ट्रियल पॉलिसी आई थी उसमें से 17 या I think 18 जो सेक्टर थे वो रिजर्व किए गए थे, लेकिन सॉरी 8 सेक्टर को रिजर्व किए गए थे, लेकिन उसके बाद 2001 में 3 सेक्टर को सिर्फ रिजर्व किया है। 3 सेक्टर में रेलवेज़ को यहाँ पे रिजर्व किया गया है पब्लिक सेक्टर के लिए, यानी पब्लिक यहाँ पे गवर्नमेंट का पूरा अधिकार है रेलवेज़ पे। तो लार्जेस्ट पब्लिक सेक्टर हमारी इंडियन रेलवेज़ है और कंप्लीट जो इंडियन रेलवे है वो हमारी कंप्लीट बोल सकते हो 100% शेयर अभी हमारा गवर्नमेंट का है इसमें। दोस्तों इसकी हिस्ट्री यदि देखें तो फर्स्ट ट्रेन मुंबई टू थाने चली थी 1853 में, जो कि 34 किलोमीटर की डिस्टेंस को ट्रेवल किया था। और ब्रिटिश इंडिया के दौरान रेलवेज़ को बहुत ज़्यादा डेवलप किया गया, लेकिन यहाँ पे रेलवे को एक्सप्लॉइट यानी कि रिसोर्स को एक्सप्लॉइट करने के लिए ब्रिटिशर ने यहाँ पे इंडिया में इसको डेवलप किया था। दोस्तों एज आप 2015 की डेटा की बात करें तो रेलवेज़ की जो नेटवर्क है वो हमारी है 66,030 किलोमीटर, यानी टोटल जो रेलवेज़ का जो ट्रैक है, नेटवर्क है 66,030 किलोमीटर हमारी है, जो one of the largest world का जो रेलवेज़ की नेटवर्क हमारा बनाता है। दोस्तों इतनी ज़्यादा जो नेटवर्क है बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स है, बहुत सारे ट्रेनें हैं, तो कॉम्प्लेक्सिटी और इतनी लेंदी नेटवर्क को संभालने के लिए एक जोन से संभालना मुश्किल हो रहा था। तो इंडियन रेलवेज ने टोटल नेटवर्क को 16 जोन में, यानी इंडिया में 16 जोन में डिवाइड किया है और अलग अलग जोन है अपने अपने एरिया को वहाँ पे क्या करती है, मैनेज करती है। तो 16 जोन का एक बार यहाँ पे हम लोग नाम देख लेते हैं। तो नॉर्दर्न इंडिया साइड की बात करें तो नॉर्दर्न इंडिया में हमारी 4 जोन हैं। पहला है नॉर्थ वेस्टर्न। नॉर्थ वेस्टर्न यानी कि राजस्थान साइड, तो वहाँ पे देखोगे उसका हेडक्वार्टर हमारा जयपुर में है। फिर नॉर्थ सेंट्रल यानी कि इंडिया के मैप आप देखोगे तो वेस्टर्न साइड के अलावा यहाँ पे सेंट्रल साइड यानी यूपी साइड आप देखोगे तो इलाहाबाद उसका हेडक्वार्टर है। फिर नॉर्थ ईस्टर्न यानी कि बिहार साइड आप देखोगे तो गोरखपुर उसका हेडक्वार्टर है। फिर नॉर्थ ईस्ट फ्रंटियर यानी कि एक्चुअल में नॉर्थ ईस्ट जो स्टेट है वहाँ पे तो गुवाहाटी वहाँ की हेडक्वार्टर है। जो नॉर्दर्न रेलवे है उसको 4 डिवीजन में यहाँ पे डिवाइड किया है, इसको आप ध्यान रखना। फिर दोस्तों यहाँ पे सेंट्रल रेलवे की बात करें यानी पूरे इंडिया की सेंट्रलिटी की बात करें तो यहाँ पे मुंबई सीएसटी उसका हेडक्वार्टर है, मुंबई सीएसटी सेंट्रल रेलवे का।
अब दोस्तों यहाँ पे ईस्टर्न इंडिया की बात करें, ईस्टर्न साइड की, तो ईस्टर्न रेलवे का जो हेडक्वार्टर है हमारे कोलकाता है। फिर ईस्ट सेंट्रल, ईस्ट से सेंट्रल वाली रीजन, फिर यहाँ बिहार झारखंड वाली जो रीजन है, ठीक है, झारखंड वाले जो रीजन है, बिहार वाले रीजन है, उसका हाजीपुर है, ये भी बिहार में हेडक्वार्टर है। ईस्ट कोस्ट रेलवे यानी कोस्टल एरिया वाली जो ईस्ट साइड है यानी उड़ीसा साइड वाली, वहाँ के हेडक्वार्टर भुवनेश्वर है। तो ईस्ट साइड हमारी 3 हो गई, सेंट्रल में 1 हो गई और नॉर्दर्न साइड हमारी 4 हो गई। ठीक है, अब देख लेते हैं हमारी वेस्टर्न साइड। तो वेस्टर्न साइड में हमारी 2 हैं, western railway zone Church Gate, again Mumbai के पास, मुंबई में है चर्च गेट, वहाँ पे वेस्टर्न रेलवेज का हेडक्वार्टर है। फिर वेस्ट में भी सेंट्रल, ठीक है, मध्य प्रदेश वाले रीजन, वहाँ पे देखोगे जबलपुर हमारी वेस्ट सेंट्रल जोन की, यहाँ पे जबलपुर मध्य प्रदेश में इसका हेडक्वार्टर है। अब हम लोग ईस्ट में डिस्कस कर लिए, ईस्ट में 3 थे, सेंट्रल में 1 थे, वेस्ट में 2 हैं, नॉर्दर्न में 4 हैं। अब सदर्न की बात करते हैं, सदर्न इंडिया तरफ की बात करते हैं। तो सदर्न रेलवे, सदर्न मोस्ट रेलवे को बोलते हैं सदर्न रेलवे जोन, जिसकी हेडक्वार्टर चेन्नई है। फिर साउथ सेंट्रल रेलवेज यानी कि तेलंगाना आंध्रा वाली रीजन को, यहाँ पे सिकंदराबाद जो तेलंगाना में है वो उसका हेडक्वार्टर है। फिर साउथ ईस्टर्न रेलवेज, फिर आप देखोगे उड़ीसा के आसपास देखोगे तो यहाँ पे कोलकाता, अगेन यहाँ पे कोलकाता हमारी हेडक्वार्टर है। South east central, south east central यानी कि छत्तीसगढ़ वाली रीजन, छत्तीसगढ़, कर्नाटका और महाराष्ट्र के कुछ रीजन यहाँ पे देखोगे तो बिलासपुर इसका हेडक्वार्टर है। फिर south western railway, south western यानी कि कर्नाटका और केरला साइड आप बात करोगे तो हुबली जो कर्नाटका का, ठीक है, कर्नाटका के एक स्टेशन है हुबली, वहाँ पे यहाँ पे एक हेडक्वार्टर है। तो आप देखोगे यहाँ पे 16 टोटल हो गए। नॉर्दर्न इंडिया साइड हम लोग देखे 4 देखे, सेंट्रल में 1 देख लिए, ईस्टर्न में 3 देख लिए, वेस्टर्न में 2 देखे और यहाँ पे सदर्न में हम लोग देख लिए 5 देख लिए। ठीक है, तो 5 2 7, 3 10, 1 11 और 4 यहाँ पे 15, एक कहीं पे मिसिंग हो रहा है, I think eastern में 4 होंगे। ठीक है, तो यहाँ पे 16 टोटल रीजन में डिवाइड किया गया है इंडियन जोन को यहाँ पे मैनेज करने के लिए, क्योंकि बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स हो जाएगा तो उसको मैनेज करने के लिए 16 जोन में डिवाइड किया है। इसको आप एक बार इसको मेमोराइज कर सकते हो या ध्यान में रख सकते हैं।
अब देख लीजिए दोस्तों, इंडियन रेलवे की जो डिस्ट्रीब्यूशन है उसके कौन कौन से फैक्टर अफेक्ट करते हैं, यानी कि इंडियन रेलवेज भी एक समान डिस्ट्रीब्यूटेड नहीं है पूरे इंडिया में। कहीं पे इनकी डेंसिटी ज़्यादा होती है, कहीं पे कम होती है। इसके लिए दोस्तों यहाँ पे फिजियोग्राफी, इकोनॉमिक और एडमिनिस्ट्रेटिव फैक्टर तीनों रिस्पॉन्सिबल हैं। फिजियोग्राफी आप देखोगे जियोग्राफिकल फैक्टर, आप देखोगे नॉर्दर्न प्लेन में इंडियन रेलवे ज़्यादा कॉन्सेंट्रेटेड हैं, क्योंकि नॉर्दर्न प्लेन हमारी वेस्ट प्लेन प्रोवाइड करती है, हाई पॉपुलेशन डेंसिटी भी है, यानी इकोनॉमिक वाइबल भी प्रोवाइड करती है। एडमिनिस्ट्रेशन भी वहाँ पे ईजिली हो जाएगा क्योंकि प्लेन है, रिच एग्रीकल्चर रिसोर्सेज है और मोस्ट फेवरेबल यहाँ पे रेलवेज़ की ग्रोथ के लिए यहाँ पे प्रोवाइड करती है। क्योंकि इंडियन रेलवेज बहुत ज़्यादा यदि स्लोप होंगे तो वहाँ पे इसको बनाना बहुत मुश्किल होता है, यूज भी करना मुश्किल होता है। इसलिए इंडियन प्लेन में आपको मोस्ट फेवरेबल लोकेशन प्रोवाइड करता है इंडियन रेलवे को डेवलप करने के लिए। लेकिन दोस्तों यहाँ पे एक प्रॉब्लम भी है क्योंकि बहुत सारे रिवर्स भी यहाँ पे देखते हैं, ठीक है। इंडियन नॉर्दर्न प्लेन है वहाँ पे रिवर्स आपको देखने को मिलेंगे और रिवर इतने विड्थ उनकी ज़्यादा होती है, चौड़ी चौड़ी होती है, इसलिए उन पर ब्रिज बनाना बहुत ज़्यादा कॉस्टली पड़ जाता है, ठीक है। तो नॉर्दर्न जो प्लेन है हमारी इंडियन रेलवे ट्रैक को डेवलप करने के लिए तो ईजी प्रदान करती है, लेकिन वहाँ ब्रिज बनाना मुश्किल होता है, तो एक ऑब्स्टेकल है। फिर भी आपको नॉर्दर्न प्लेन में इंडियन रेलवे वेल डेवलप्ड आपको देखने को मिलेंगे। दोस्तों यहाँ पे हिली जो रीजन है, चाहे पेनिनसुलर इंडिया की हो चाहे हमारे हिमालय रीजन हो, वहाँ पे क्या होती है कि वहाँ पे ट्रैक को बनाना बहुत ही मुश्किल होता है क्योंकि वहाँ पे स्लोप ज़्यादा होती है। और जो हिमालयन रीजन में तो सेडिमेंट्री रॉक से बने हुए हैं, ठीक है। तो सेडिमेंट्री जो रॉक हैं वो हमारे क्या होती हैं, उतनी अच्छा आप बोल सकते हो बेस प्रोवाइड नहीं करते हैं, स्ट्रेंथ प्रोवाइड नहीं करते हैं, तो और भी लैंडस्लाइड की प्रॉब्लम होती रहती है, बर्फबारी की प्रॉब्लम होती रहती है। तो हिमालयन रीजन में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। इसलिए आप देखोगे नॉर्थ ईस्टर्न जो स्टेट है वहाँ पे रेलवेज बहुत कम डेवलप हैं, वहाँ पे स्पेशल प्रोविज़न किए गए हैं कि एरोप्लेन वहाँ पे यानी कि एयरपोर्ट को ज़्यादा वहाँ बनाए गए नॉर्थ ईस्ट रीजन में कनेक्ट करने के लिए, रेलवेज वहाँ पे बहुत कम देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों यहाँ पे पेनिनसुलर इंडिया में तो सेडिमेंट्री रॉक नहीं है, मेटामॉर्फिक और इग्नियस रॉक पाते हैं, इसलिए स्ट्रेंथ ज़्यादा है। इसलिए आपको पेनिनसुलर इंडिया में तो रेलवेज थोड़ा डेवलप देखने को मिलते हैं। और जो रेलवे पास होते हैं वो हमारी लो हिल एरिया से, मान लो एक हिल एरिया है तो हिल के यहाँ पे बॉटम लाइन से यहाँ पे लो हिल एरिया से या गैप से पास होंगे, जो टनल बना के यहाँ पे पास होते हैं, ठीक है। तो पेनिनसुलर इंडिया में हमारी रेलवे की कनेक्टिविटी अच्छी है, लेकिन हिमालयन रीजन में या नॉर्थ ईस्ट रीजन में हमारी रेलवे की कनेक्टिविटी उतनी अच्छी नहीं है।
इसके अलावा दोस्तों वेस्टर्न जो राजस्थान है वहाँ भी सैंडी जो डिजर्ट है वो भी हमारा बेस अच्छे से प्रोवाइड नहीं करता, तो वहाँ पे कंस्ट्रक्ट करना बहुत ही कठिन होता है। इसके अलावा भी इकोनॉमिक वायबल भी नहीं होते हैं क्योंकि पॉपुलेशन डेंसिटी उतनी है नहीं वहाँ पे। और इसके अलावा आप बोल सकते हो कि वहाँ पे बहुत ज़्यादा इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ भी नहीं होती है जो रेलवे के लिए पार्सल वगैरह या कुछ प्रोवाइड करे। और स्वैम्प एरिया जो राजस्थान गुजरात के एरिया है वहाँ भी रेलवे ट्रैक कंस्ट्रक्ट करना बहुत ही कठिन होता है। इसके अलावा दोस्तों फॉरेस्ट जो डेंस फॉरेस्ट एरिया है मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा, झारखंड और वेस्टर्न घाट, यहाँ पे भी रेलवे ट्रैक बनाना बहुत ही मुश्किल होता है, फॉरेस्ट को क्लियर करना और ट्रैक बनाना। तो ये सारे डिफिकल्ट जो एरिया है यहाँ पे आपको कम डेंसिटी देखने को मिलेंगे रेलवे ट्रैक की। ठीक है, तो रेलवे की डिस्ट्रीब्यूशन के लिए फिजियोग्राफिक, इकोनॉमिक, एडमिनिस्ट्रेटिव तीनों फैक्टर रिस्पॉन्सिबल होते हैं। जहाँ पे इकोनॉमिक वायबल है, जहाँ पे हमें प्रॉफिट देखने को मिलता है, वहाँ पे रेलवे ट्रैक बिछाना बहुत ही आसान होता है। ठीक है, तो एक दोस्तों यहाँ पे कोंकण रेलवे की बात होती है। वैसे तो ब्रिटिशर ने सब जगह रेलवे को अच्छे से जाल बिछा कर रखा था, लेकिन कोंकण रेलवे यहाँ पे आप देखोगे कि इंडियन रेलवे जो स्वतंत्रता के बाद जो डेवलप किया है, ये मार्बल इंजीनियरिंग का एक उदाहरण है कोंकण रेलवे, क्योंकि बहुत ही यहाँ पे कॉम्प्लेक्स मोस्ट डेंजरस जो रेलवेज है उसमें आता है। वर्ल्ड की मोस्ट डेंजरस रेलवे में कोंकण रेलवे आता है। और ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है क्योंकि दो मोस्ट इकोनॉमिक रीजन को एक कनेक्ट करता है, एक महाराष्ट्र और दूसरा कर्नाटका। तो कर्नाटका और महाराष्ट्र को यहाँ पे इकोनॉमिक रीजन को कनेक्ट करता है कोंकण रेलवे। महाराष्ट्र की जो स्टेशन है रोहा और कर्नाटका की मैंगलोर, तो यहाँ पे कनेक्ट करता है। इसकी आप लेंथ देखोगे 760 किलोमीटर है और ये गोवा से भी क्रॉस होती है। तो तीनों स्टेट में मिलकर महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटका तीनों ने मिलकर कोंकण रेलवे को डेवलप किया है। I think 1988 या हाँ 1988 में कंप्लीट हुआ था। और यहाँ पे 146 रिवर स्ट्रीम को क्रॉस करना होता है, 2000 से ज़्यादा ब्रिजेज हैं और यहाँ पे 91 टनल भी है। और एशिया के लार्जेस्ट जो टनल है यानी कि रेलवे टनल वो 6.5 किलोमीटर वो हमारा कोंकण रेलवे में है। दोस्तों टूरिज्म के हिसाब से और यहाँ पे इकोनॉमिक यानी पार्सल जो होते हैं उसके हिसाब से कोंकण रेलवे बहुत ही इम्पोर्टेंट है। और इसके अलावा इंजीनियरिंग का एक मार्बल यानी कि कॉम्प्लेक्स इंजीनियरिंग का एग्जाम्पल है कोंकण रेलवेज। दोस्तों रेलवे ट्रैक की बात करें तो रेलवे ट्रैक के हिसाब से तीन टाइप की रेलवे ट्रैक यहाँ पे पाई जाती है इंडिया में। एक होती है ब्रॉड गॉज, जिसकी रेलवे ट्रैक के बीच की गैप जो होती है 1.676 मीटर होती है। और दूसरा होती है मेट्रो गॉज, 1 मीटर के डिस्टेंस होती है। और एक होती है नैरो गॉज जो होती है 0.76, या इसमें भी दो वैरायटी पाई जाती है 0.610 मीटर।
दोस्तों तीनों को बनाने का पर्पज़ अलग था। एक्चुअली आप देखोगे ब्रॉड गॉज होती है, ये फास्ट स्पीड या बल्कि जो मटेरियल होते हैं उसको प्रोवाइड करने के लिए हेल्प करती है। ये हमारी सबसे लार्जेस्ट इन नंबर है, 60,510 किलोमीटर हमारी ब्रॉड गॉज वाली रेलवे ट्रैक है। मेट्रो गॉज वाली यहाँ पे देखोगे 3,880 किलोमीटर हैं और नैरो गॉज वाली हमारे यहाँ पे सबसे कम 2,297, 2,297 यहाँ पे देखेंगे। नैरो गॉज दोस्तों मोस्टली हिली एरिया में कंस्ट्रक्ट किए जाते हैं क्योंकि वहाँ पे बहुत ज़्यादा विड्थ का रेलवे ट्रैक बनाना बहुत ही डिफिकल्ट होता है और बहुत बल्कि मटेरियल या बहुत लार्ज जो ट्रेन होती है उसको भी पास करना बहुत ही मुश्किल होता है। तो वहाँ पे इकोनॉमिक वायबल भी नहीं होते हैं, फिजियोग्राफी भी सूटेबल नहीं होते हैं, एडमिनिस्ट्रेशन भी बहुत टफ होता है हिली एरिया में, इसलिए वहाँ पे नैरो गॉज वाले यहाँ पे जो ट्रैक हैं वो बिछाए जाते हैं, ठीक है। लेकिन गवर्नमेंट ने यहाँ पे जो इंडियन रेलवेज़ हैं वो डेवलपमेंट कर रहा है और जो नैरो गॉज हैं, मेट्रो गॉज हैं, उसको चेंज करके यहाँ पे ब्रॉड गॉज वाले ट्रैक बिछाए जा रहे हैं, ठीक है। तो डेवलपमेंट में यहाँ पे हमारे ब्रॉड गॉज वाले जो ट्रैक हैं उसको ज़्यादा इंक्रीज किया जा रहा है और रिप्लेस किया जा रहा है नैरो और मेट्रो गॉज वाले ट्रैक को। दोस्तों इसके अलावा जो डेवलपमेंट हुई है इंडियन रेलवेज ने जो की है, पहले स्टीम इंजन का यूज होता था जो कोयले से चलती थी और कोयले से जो चलती थी दोस्तों स्टीम इंजन वो हमारी इन्वायरमेंटल को भी बहुत ज़्यादा पोल्यूटेड करती थी। इसके अलावा ये हमारी इफिशियंसी भी उतनी अच्छी नहीं थी, पावर उतनी अच्छी नहीं होती थी जो लॉन्ग रन को चल सके, स्पीड उतना अच्छा नहीं होता था। तो इंडियन रेलवे ने इसको रिप्लेस करके, स्टीम इंजन को रिप्लेस करके अब डीजल इंजन और इलेक्ट्रिक इंजन वाली ट्रेन को ज़्यादा चला रही है, जिससे कि स्पीड भी बढ़ गई है, इफिशियंसी भी बढ़ गई है, हमारी इन्वायरमेंट को भी यहाँ पे क्लीन यानी इन्वायरमेंट में हेल्प कर रहा है। दोस्तों इसके अलावा आप देखोगे तो मेट्रोज रेल चलाए जा रहे हैं, जैसे दिल्ली आप देखोगे, कोलकाता देखोगे, वेल डेवलप्ड मेट्रो रेल हैं जो इन्वायरमेंट पॉल्यूशन को बहुत ज़्यादा कम करने में हेल्प करते हैं। क्योंकि पहले वहाँ पे बसेस चलते थे, बसेस डीजल बसेस थे, तो डीजल बसेस बहुत ज़्यादा इन्वायरमेंट को पॉल्यूट करते थे वहाँ की सिटीज़ को, जैसे दिल्ली की सिटीज़ को। तो उसके लिए यहाँ पे आप देखोगे मेट्रो रेल ने डीजल जो बस है उसको रिप्लेस कर दिया और हमारे इकोनॉमी को भी हेल्प किया, इन्वायरमेंट को भी हेल्प किया। तो इस तरह से डेवलपमेंट इंडियन रेलवेज कर रही है। तो लेकिन दोस्तों अभी इंडियन रेलवेज बहुत ज़्यादा लॉसेस भी यहाँ पे फेस करती है। हालांकि फ्रेट जो है उसमें तो लॉसेस नहीं मिलती हैं, पैसेंजर वाली जो ट्रेन है उसमें लॉसेस ज़्यादा होते हैं, क्योंकि यहाँ पे देखोगे बहुत सारी जो पैसेंजर होती है विदाउट टिकट चलते हैं, ठीक है, बिना टिकट के चलते हैं और यहाँ पे बहुत ज़्यादा थेफ्ट भी होती है, चोरी भी होती है, डैमेज भी करते हैं इंडियन रेलवेज प्रॉपर्टी को। बहुत लोग तो मान लो एसी कोच में ट्रैवल कर रहे हैं तो वहाँ से जो कवर होती है ब्लैंकेट होती है, चादर होती है, उसको उठा लेते हैं, ठीक है। इसके अलावा आप देखोगे तो कहीं से पंखे ही गायब कर देते हैं। तो ये सारी चोरी जो होती है, डैमेज करते हैं इंडियन प्रॉपर्टीज़ को, एजिटेशन होता है, डैमेज भी करते हैं। इससे इंडियन रेलवे के यहाँ पे बहुत ज़्यादा लॉसेस होती है। इसके अलावा अननेसेसरी जो ट्रेन को पुलिंग करते हैं, स्टॉप करते हैं और रुक जाते हैं, ठीक है। बहुत ज़्यादा जो विदाउट टिकट वाले होते हैं वो ट्रेन को पुल करके स्टेशन से पहले ही रोक लेते हैं और वहाँ से उतर जाते हैं। तो ये सारी जो हरकतें हैं, ये सारे जो प्रॉब्लम है, उसके चलते इंडियन जो रेलवेज है उनका लॉस होता है। तो आज के लिए बस इतना ही दोस्तों। आज हम लोग रेलवेज जो ट्रांसपोर्ट है उसके बारे में डिस्कस किए और हम लोग देखें यहाँ पे कि रेलवेज़ की फीचर्स क्या क्या है रेलवे ट्रांसपोर्ट का और हमारे स्टेटस क्या है। 16 जोन को भी डिस्कस किए और यहाँ पे हम लोग देखें कौन कौन से फैक्टर अफेक्ट करते हैं इंडियन रेलवेज़ को डिस्ट्रीब्यूट करने में। कोंकण रेलवे को यहाँ पे डिस्कस किए, ट्रैक टाइप को डिस्कस किए और डेवलपमेंट भी प्रोग्राम देखे इंडियन रेलवे द्वारा जो डेवलपमेंट स्कीम प्रोग्राम चलाए गए हैं और इन रेलवेज़ क्यों लॉस करती है उसके लिए कुछ रीज़न भी यहाँ पे हम लोग डिस्कस किए। तो I hope दोस्तों यहाँ पे आज हम लोग जो डिस्कस किए हैं आपको वीडियो पसंद आए होंगे। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you for watching. मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Thank you.